Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपको किड्स के लिए sharara dress की कटिंग और स्टिचिंग करना बताऊंगी। तो देखिए, मैंने यहाँ पे कपड़े को इस तरह से रखा हुआ है। देखिए, ये हमारे कपड़े की लेंथ है यानी कि लंबाई है, और ये विड्थ है कपड़े की यानी कि कपड़े का अर्ज है। और अर्ज वाली साइड से मैंने कपड़े को एक फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये सामने फोल्डेड साइड है। तो एक फोल्ड हम इसे और कर लेंगे, देखिए विड्थ वाइज इस तरह से। और अब हमने यहाँ पे कपड़े को चार फोल्ड में रखा है। तो सबसे पहले ऊपर से हाफ हाफ इंच पे एक निशान लगा के इस स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब इस लाइन से नीचे को हमें यहाँ पे sharara का जो अपर पार्ट है उसकी बॉडीज लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो यहाँ पे मेरे मेजरमेंट में बॉडीज लेंथ है एट इंच। तो यहाँ पे हम एट इंच पे एक निशान लगाएंगे और एक इंच में इसमें एक्स्ट्रा ले लूँगी क्योंकि हाफ इंच हमारा नीचे से सिलाई में जाएगा और हाफ इंच ऊपर से। तो हम यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए नाइन इंच पे एक निशान लगाएंगे और पूरे में नाइन इंच पे निशान लगा के इसे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लेंगे। ये देखिए, और अब हमें इसे यहाँ पे कट कर लेना है। अब हम यहाँ पे शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे। तो मेरे मेजरमेंट में शोल्डर है दस इंच और इसका हम हाफ करेंगे तो आएगा पाँच इंच। तो यहाँ पे हम पाँच इंच पे इस तरह से एक निशान लगाएंगे, देखिए। और अब इस निशान से नीचे को हमें यहाँ पे आर्म होल के लिए निशान लगाना है। तो आर्म होल भी मेरे मेजरमेंट में है पाँच इंच। तो इस तरह से हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है पाँच इंच तक। ये देखिए इस तरह से। और अब हमें यहाँ पे राउंड चेस्ट के लिए निशान लगाना है। तो जितना भी आपके मेजरमेंट में राउंड चेस्ट है आप उसको चार से डिवाइड करें और जितना भी आए उसमें एक से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ऐड कर दें। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ seven point two five inch. तो इस तरह से हमें seven point two five inch पे एक निशान लगाना है। और कमर के लिए भी मैं यहाँ पे seven point two five inch पे ही निशान लगाऊंगी, देखिए। और इसे हमें यहाँ पे इस तरह से मिला लेना है। और अब हम यहाँ पे आर्म होल का शेप देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब हमें यहाँ पे नेक विड्थ के लिए निशान लगाना है। तो यहाँ पे मैं दो इंच ले रही हूँ। तो इस तरह से हमें दो इंच पे एक निशान लगाना है। और अब जो ये आर्म होल वाली लाइन है, इस लाइन से नीचे को हमें यहाँ पे हाफ इंच पे एक निशान लगाना है, देखिए इस तरह से। और इस निशान को यहाँ नेक विड्थ वाले पॉइंट से इस तरह से मिला लेना है। और अब हम यहाँ पे नेक की डीपनेस के लिए निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं बैक पार्ट के नेक की डीपनेस ले रही हूँ तीन इंच। तो एक निशान हम लगाएंगे तीन इंच पे। और जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है उसके नेक की डीपनेस मैं यहाँ पे ले रही हूँ साढ़े चार इंच। तो एक निशान हम साढ़े चार इंच पे लगाएंगे, देखिए इस तरह से। और अब इन दोनों निशान से आगे को हमें यहाँ पे दो इंच पे एक निशान लगाना है और इसे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लेना है, देखिए। और अब हम यहाँ पे फ्रंट और बैक दोनों नेक के लिए राउंड शेप दे देंगे, देखिए इस तरह से।
तो देखिए फ्रंट और बैक दोनों नेक की शेप हमने दे दी है। अब हम सबसे पहले बैक पार्ट का जो नेक है हमारा, इसे कट करेंगे देखिए। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे कट कर लिया है। अब हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे जो हमारा बैक पार्ट होगा। और अब इस तरह से इसे रखते हुए यहाँ पे हमने जो फ्रंट नेक का शेप दिया है, इसे भी हम कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो देखिए फ्रंट और बैक दोनों पार्ट की कटिंग हमने यहाँ पे कर ली है। और अब सेम इसी तरह से हम एक एक पार्ट और कट कर लेंगे फ्रंट और बैक दोनों पार्ट का। तो देखिए हमने फ्रंट और बैक दोनों पार्ट को इस तरह से रखा हुआ है और अब सेम इसी तरह से हमने एक एक पार्ट और कट कर लिया है। ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है और बैक के लिए भी हमने एक पार्ट और कट कर लिया है। देखिए, ये देखिए इस तरह से ये दो पार्ट हमारे बैक के हो गए और सेम इसी तरह से हमने यहाँ पे फ्रंट वाले के भी दो पार्ट कट कर लिए हैं। और अब हम इसके बॉटम पार्ट में जो चुन्नटें देनी है उसके लिए कपड़ा कट करेंगे। तो देखिए ये लेंथ है कपड़े की और ये विड्थ है। तो विड्थ वाइज मैंने कपड़े को एक फोल्ड करके रखा हुआ है देखिए। और इसका जो बॉडीज पार्ट है देखिए, इसकी लेंथ मैंने यहाँ पे नौ इंच ली है। ये देखिए आठ इंच इसकी रेडी नाप आएगी और एक इंच मैंने इसमें एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। हाफ इंच नीचे से सिलाई में जाएगा और हाफ इंच हमारा ऊपर से सिलाई में जाएगा। और हमारा जो sharara का अपर वाला पार्ट है उसकी जो फुल लेंथ है वो है अट्ठारह इंच और अट्ठारह में से हम आठ इंच माइनस कर लेंगे क्योंकि आठ इंच का हमारा बॉडीज पार्ट है। तो हमारे पास बचेगा दस इंच और दस इंच में मैं दो इंच का मार्जिन लूँगी क्योंकि हाफ इंच इसमें भी सिलाई में जाएगा नीचे से और हाफ इंच नीचे से सिलाई में जाएगा और एक इंच हमारा नीचे से डबल फोल्ड करने के लिए। तो यहाँ पे मैं बारह इंच पे इस तरह से एक निशान लगाऊँगी। पूरे में हमें बारह इंच पे एक निशान लगाते हुए इसे कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। और इसे हमने यहाँ पे इस तरह से कट कर लेना है। देखिए मैंने यहाँ पे इसे कट कर लिया है और अब सेम इसी तरह का हम एक पीस और कट कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट है और एक पीस हम और कट करेंगे बैक पार्ट के लिए। ये देखिए इस तरह से। तो देखिए मैंने यहाँ पे दो पीस कट कर लिए हैं, एक हमारा फ्रंट पार्ट के लिए हुआ और एक बैक पार्ट के लिए। तो अब हमें इसमें यहाँ पे गैदर्स देने हैं, तो वो किस तरह से वो मैं आपको बाद में बताऊँगी। और अब हम sharara के लिए निशान लगाएंगे। देखिए तो यहाँ पे मैंने कपड़े को चार फोल्ड में रखा हुआ है और अब हम यहाँ ऊपर से नीचे को दो इंच पे एक निशान लगाएंगे क्योंकि हमें यहाँ पे दो इंच की बेल्ट बनानी है। तो इस तरह से हमें यहाँ पे पूरे में दो इंच पे एक निशान लगा के इसे स्ट्रेट लाइन से मिला लेना है। ये देखिए यहाँ पे दो इंच पे हमने निशान लगा के इसे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लिया है और इसे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। देखिए और अब देखिए यहाँ पे ये जो लाइन है, इस लाइन से नीचे को हमें यहाँ पे कमर से घुटने तक की लेंथ के लिए निशान लगाना है, यानी कि जहाँ से भी आपको फ्रिल चाहिए आप वहाँ तक का निशान लगा लें। तो यहाँ पे मैं कमर से लेके घुटने तक का निशान लगाऊंगी। तो ये मेरे मेज़रमेंट में आ रही है ग्यारह इंच। तो यहाँ पे मैं ग्यारह इंच पे एक निशान लगाऊंगी पूरे में और इसे भी स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लूँगी। देखिए इस तरह से पूरे में हमें ग्यारह इंच पे निशान लगाना है और इसे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लेना है।
ये देखिए इस तरह से। और अब हम यहाँ पे कमर के लिए निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं कमर की जगह हिप का मेज़रमेंट लूँगी क्योंकि हम इसे इलास्टिक वाला बना रहे हैं। मेरे मेज़रमेंट में राउंड हिप है 23 इंच और 23 को चार से डिवाइड किया तो आया 5.75 इंच और इसमें मैंने तीन इंच एक्स्ट्रा ऐड किया तो आया यहाँ पे 8.75 इंच। तो यहाँ पे मैं 8.75 इंच पे एक निशान लगाऊंगी देखिए। और इस निशान से नीचे को हम आसन के लिए निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं लूँगी आठ इंच। तो आठ इंच तक हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है देखिए इस तरह से। और अब इस पॉइंट से आगे को हमें डेढ़ इंच पे एक निशान लगाना है, ये देखिए इस तरह से। और यहाँ पे हम क्रॉच कर्व के लिए निशान लगाएंगे। और अब हमें यहाँ पे एक निशान लगाना है। तो जितने भी आपके घुटने की गोलाई आ रही है आप उसका हाफ कर लें। यहाँ पे मैं ले रही हूँ साढ़े छः इंच। तो इस तरह से हमें यहाँ पे साढ़े छः इंच पे एक निशान लगाना है। मैं यहाँ पे मार्जिन के साथ साढ़े छः इंच ले रही हूँ। तो इस तरह से हम यहाँ पे साढ़े छः इंच पे एक निशान लगाएंगे देखिए। और इस निशान को हमें यहाँ ऊपर इस तरह से मिला लेना है। और अब हम इसे यहाँ पे कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे कट कर लिया है और अब हम इसे इस तरह से ओपन करके रखेंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब हमें जो sharara में नीचे से फ्रिल लगानी है उसके लिए कपड़ा कट करना है। तो यहाँ पे हमने जो इसकी लेंथ ली है देखिए वो ली है ग्यारह इंच। यहाँ ऊपर से दो इंच छोड़ते हुए ग्यारह इंच ली हुई है इसकी फुल लेंथ। और टोटल लेंथ हमारे यहाँ पे sharara की है इक्कीस इंच। तो इक्कीस में से हम ग्यारह इंच माइनस करेंगे तो आएगा दस इंच। और दस में मैं दो इंच प्लस कर लूँगी क्योंकि हाफ इंच हमारा नीचे से सिलाई में जाएगा, हाफ इंच ऊपर से, और एक इंच हम यहाँ पे नीचे से डबल फोल्ड करने के लिए लेंगे। तो यहाँ पे टोटल हमारे पास आएगा बारह इंच। तो यहाँ पे मैं बारह इंच पे एक निशान लगाऊंगी पूरे में और इसे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लूँगी और उसके बाद हम इसे कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे एक पीस कट कर लिया है बारह इंच इसकी लेंथ रखते हुए। सेम इसी तरह से हम एक पीस और कट करेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे दोनों लेग के लिए अलग अलग दो पीस कट कर लिए हैं। तो sharara dress की पूरी कटिंग हो गई है। अब हम इसे स्टिच करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे बॉडीज पार्ट का फ्रंट वाला पार्ट लिया है। ये कपड़े की रॉन्ग साइड है देखिए, और ये राइट साइड है। तो कपड़े की राइट साइड के ऊपर हम अपने बैक वाले पार्ट को रखेंगे इस तरह से बिल्कुल मिलाते हुए। तो दोनों की राइट साइड एक दूसरे की ओर फेस करते हुए हमने यहाँ पे इसके शोल्डर ज्वाइन कर लिए हैं देखिए। अब सेम इसी तरह से हमने जो एक पीस और कट किए थे फ्रंट और बैक दोनों पार्ट के, उसके शोल्डर भी हमने यहाँ पे ज्वाइन कर लिए हैं। तो यहाँ पे इस तरह से बिल्कुल मिलाते हुए हमें दोनों पार्ट्स को रखना है। देखिए ये रॉन्ग साइड है और ये राइट साइड है, तो ये भी राइट साइड है। तो दोनों की राइट साइड एक दूसरे की ओर फेस करते हुए हमें इस तरह से बिल्कुल मिलाते हुए रखना है। और यहाँ इसके आर्म होल में इसमें सिलाई लगा लेनी है। देखिए दोनों आर्म होल में यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है।
तो देखिए, हमने यहाँ पे दोनों आर्म होल में इसमें सिलाई लगा दी है। अब इसमें छोटे छोटे कट लगाने के बाद इसे मैंने राइट साइड को भी टर्न कर लिया है, देखिए। और अब हमें यहाँ नेक में इसमें बायस में एक पट्टी कट की है तो इसे भी हम लगा लेंगे इस तरह से। और बॉडीज पार्ट का जो हमने बॉटम पार्ट के लिए एक पीस कट किया था, इसमें हमें यहाँ ऊपर से फाइव नंबर पे एक सिलाई लगानी है और यहाँ नीचे वाली साइड से डबल फोल्ड करके इसमें भी एक सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए, ये हमारा बॉडीज पार्ट है और इसमें हम बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे। तो देखिए, हमने यहाँ पे इसमें फाइव नंबर की एक सिलाई लगा दी है और नीचे से यहाँ पे डबल फोल्ड करके इसमें भी एक सिलाई लगा ली है, देखिए पूरे में। और अब मैंने यहाँ पे जो फाइव नंबर की एक सिलाई लगाई है, इसमें हमें साइड से एक थ्रेड को इस तरह से खींचते हुए इसमें यहाँ पे गैदर्स देनी है पूरे में। और इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाई है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से हमें पूरे में गैदर्स देनी है और ये चुन्नटें हमें उतनी देनी है जितना हमारा यहाँ ऊपर बॉडीज पार्ट आ रहा है, देखिए। तो इसी के बराबर हमें इसमें पूरे में गैदर्स देनी है। तो देखिए, हमने यहाँ पे इसमें गैदर्स दे दिए हैं और अब हम इसमें अपना बॉडीज पार्ट रखेंगे। देखिए, इस तरह से ये राइट साइड है और ये भी राइट साइड है, तो दोनों की राइट साइड एक दूसरे की ओर फेस करते हुए इस तरह से बिल्कुल मिलाते हुए रखना है और यहाँ ऊपर से इसमें सिलाई रख लेनी है। सेम इसी तरह से हम दूसरी साइड भी ज्वाइन करेंगे। तो देखिए, मैंने इसे ज्वाइन कर लिया है। सेम इसी तरह से मैंने दूसरे पार्ट में भी इसे ज्वाइन कर लिया है, देखिए। और अब हमें यहाँ पे इसमें एक लेस लगानी है, देखिए इस तरह से। यहाँ पे पहले हम कमर में लगाएंगे और इसके बॉटम पार्ट में भी हमें यहाँ पे लेस लगानी है और यहाँ आर्म होल में भी इसमें हम पूरे में लेस लगा लेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पे इसमें आर्म होल में, कमर में और इसके बॉटम पार्ट में मैंने यहाँ पे पूरे में लेस लगा दी है। सेम इसी तरह से मैंने दूसरी साइड भी लगाई है। और अब हमें इसे इस तरह से रॉन्ग साइड को टर्न करना है, देखिए इस तरह से, और बिल्कुल मिलाते हुए रखना है और यहाँ साइड से, दोनों साइड से इसमें सिलाई रखनी है। अब हम sharara स्टिच करेंगे। तो देखिए, हमने यहाँ पे इसे इस तरह से रखा हुआ है। सबसे पहले हम यहाँ पे इसके क्रॉच में सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे देखिए, दोनों क्रॉच में इस तरह से एक सिलाई लगानी है। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे इसमें दोनों क्रॉच में सिलाई लगा दी है और अब हम इसमें फ्रिल को ज्वाइन करेंगे। तो जिस तरह से मैंने बॉडीज पार्ट की फ्रिल बनाई थी, उसी तरह से सेम मैंने यहाँ पे इसकी फ्रिल भी बना ली है। देखिए, यहाँ पे इसे डबल फोल्ड करके इसमें सिलाई रख दी है और यहाँ ऊपर से फाइव नंबर की एक सिलाई लगा के इसमें हमने पूरे में चुन्नटें दे दी हैं। देखिए, अब जॉइन किस तरह से करना है वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए, ये राइट साइड है कपड़े की, तो इसके ऊपर हम यहाँ पे अपने फ्रिल को रखेंगे। ये देखिए, इस तरह से, इस तरह से रखते हुए यहाँ पे ऊपर से इसमें सिलाई लगा देनी है। और ध्यान रहे, देखिए ये राइट साइड है कपड़े की, देखिए ये राइट साइड है और ये भी राइट साइड है, तो दोनों की राइट साइड एक दूसरे की ओर फेस करते हुए हमें इस तरह से बिल्कुल मिलाते हुए रखना है और यहाँ ऊपर से इसमें सिलाई रख लेनी है। तो देखिए, मैंने यहाँ पे दोनों लेग में फ्रिल को ज्वाइन कर लिया है। अब हम इसकी बेल्ट को रेडी करेंगे।
तो यहाँ ऊपर से मैंने जो बेल्ट के लिए दो इंच पे निशान लगाया था, ये निशान मैंने पूरे में लगाते हुए इसे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लिया है। और अब हम यहाँ पे सबसे पहले ऊपर से हाफ इंच लगभग फोल्ड करके इसमें आयन कर लेंगे। पूरे को मैंने हाफ इंच फोल्ड करके इसमें आयन कर ली है। देखिए अब यहाँ पे जो मैंने दो इंच का एक निशान लगाया है, एक फोल्ड और कर लेना है यहाँ दो इंच वाले निशान तक। ये देखिए इस तरह से, और इसमें भी हम पूरे में आयन कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पूरे में आयन कर ली है देखिए। और अब हमें यहाँ पे साइड से पूरे में सिलाई लगानी है और इतना पार्ट हम यहाँ पे छोड़ देंगे क्योंकि यहाँ से हमें इलास्टिक को इंसर्ट करना है। देखिए तो यहाँ पे मैंने इलास्टिक ली हुई है और यहाँ पे हम पूरे में सिलाई लगाएंगे और इतना पार्ट छोड़ देंगे क्योंकि यहाँ से हमें इलास्टिक को इंसर्ट करना है। और यहाँ पे sharara में भी हम पूरे में लेस लगाएंगे। देखिए तो एक लेस हमें यहाँ पे लगानी है जहाँ पे हमने चुन्नटें ज्वाइन करी हैं, तो यहाँ पे हम लगाएंगे इस तरह से। और इसके अलावा हम sharara के बॉटम पार्ट में भी हम पूरे में लेस लगाएंगे इस तरह से। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसमें लेस भी लगा दी है और यहाँ कमर में ऊपर से सिलाई भी लगा दी है देखिए। और इतना पार्ट हमने छोड़ा हुआ है, यहाँ से हम इलास्टिक को इंसर्ट करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इलास्टिक में सेफ्टी पिन लगा दी है और अब हम इसमें सेफ्टी पिन की हेल्प से पूरे में इसे इंसर्ट कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इलास्टिक को इसमें इंसर्ट कर लिया है और अब हमें इलास्टिक को इस तरह से ऊपर से एक सिलाई लगा के इसे सिक्योर कर लेना है। ये देखिए इस तरह से रखते हुए, और उसके बाद हम इसे बेल्ट के अंदर डाल के ऊपर से एक सिलाई लगा देंगे। और यहाँ पे सिलाई लगाने के बाद इस तरह से खींचते हुए हमें यहाँ पूरे में एक सिलाई भी लगा लेनी है। तो ये देखिए इलास्टिक को खींचते हुए हमने इसमें यहाँ पे सिलाई लगा दी है पूरे में और इसके इनर लेग्स में भी हमने सिलाई लगा के इसे राइट साइड को टर्न कर लिया है। और अब हमारी sharara बनके बिल्कुल रेडी है। और हमारी sharara dress बनके बिल्कुल रेडी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching.